आप सबका Super Concept Classes में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्लास 11th English core का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाला हूं, जो आपके Term 2 के एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा। तो आप लोग वीडियो पर बने रहिएगा। यहाँ पर मैं आपको हर एक क्वेश्चन को बहुत ही सिंपल तरीके से और इजी तरीके से बताने वाला हूँ। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिए। देखिए ये जो आप लोगों का English core है, अगर आप लोग इसका कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट में चले जाइए, जहां पर आप लोगों को नोटिस का ट्रिक, लेटर का ट्रिक, आर्टिकल्स और बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो मिल जाएगा। और प्लेलिस्ट पर जाकर आप लोग हर एक वीडियो को देख लीजिए, जिससे आप लोगों का तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से और शानदार तरीके से होगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या-क्या क्वेश्चंस है। तो जैसे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आप लोगों का एक चैप्टर है जिसका नाम है फादर टू सन। और यहाँ पर ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, हर एक क्वेश्चंस को यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए एक्चुअल में ये जो हमारा चैप्टर है फादर टू सन, इसमें एक पिता और उसके बेटे का मतलब जो भी मतलब रिलेशनशिप होता है उसके बारे में इस चैप्टर में दिया गया है। देखिए एक्चुअल में क्या होता है, जब जो बेटा होता है ना, जब वह छोटा होता है तो उनका अपने पिताजी के साथ जो संबंध होता है बहुत ही अच्छा होता है। अपने पिताजी के साथ ही रहता है, खाता है, हंसता है, खेलता है, सोता है, बातचीत करता है। लेकिन जैसे जैसे वह बेटा यानी कि वह सन बड़ा होता है, उनके पिताजी के साथ उनका जो मतलब रिलेशन होता है वह धीरे धीरे मतलब खराब होते जाता है। उनका मतलब जो होता है ना वह उनसे दूर चले जाता है, ना सही ढंग से बात करता है, ना सही ढंग से एक दूसरे को समझते हैं। तो उस टाइम बोला जा रहा है कि जनरेशन गैप हो गया। जनरेशन गैप हो गया माने अब बेटा बड़ा हो गया। अब ये जो बेटा है यह अधिक से अधिक पैसा खर्चा करना शुरू कर दिया और अपने पिताजी के साथ उनका जो व्यवहार है, जो रिलेशनशिप है, वह धीरे-धीरे खराब होते गया, जिससे जो पिताजी होता है वह बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाता है। देखिए तो इसी प्रकार से यहाँ पर इस चैप्टर में कंप्लीट एक पिता और एक बच-, मतलब उनका जो बेटा है उनके बारे में कंप्लीट इस चैप्टर में दिया गया है। अगर आप लोग चाहते कि नहीं सर आप एक फटाफट क्या करिए, जितना भी चैप्टर्स होगा उसे एक समरी का वीडियो बना दीजिए, ठीक है, तो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं और यहाँ पर हम लोग एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो सबसे पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1 क्या है कि the father and the son behave like strangers to each other. देखिए स्ट्रेंजर्स माने होता है अजनबी। तो यहाँ पर आपको बताना है कि ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर के माध्यम से आप लोगों को बताना है कि जो फादर है और जो बेटा है, ठीक है, वो एक दूसरे से के क्या है, एक दूसरे से मतलब किस प्रकार का व्यवहार करता है, अजनबी जैसा व्यवहार करता है, स्ट्रेंजर्स जैसा व्यवहार करता है। साफ साफ वही चीज यहाँ पर दिया गया है कि the father and the son behave like strangers to each other, यानी जो बेटा और जो पिताजी है वो एक दूसरे से मतलब अजनबी जैसा व्यवहार करते हैं।
What can be the possible reason for this situation. ठीक है, ये जो सिचुएशन है इस सिचुएशन के लिए पॉसिबल रीजंस क्या हो सकता है। तो देख लीजिए इसका जो उत्तर हो जाएगा क्या होगा, इसके उत्तर को आप लोग किस प्रकार से लिखेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा कि the father and the son behave like strangers to each other because due to lack of understanding with each other. मतलब ये एक दूसरे को अच्छे तरीके से समझ नहीं पा रहे हैं, अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हैं, इसी के चलते इन दोनों का जो व्यवहार है, ये जो दोनों एक दूसरे से जो व्यवहार कर रहे हैं स्ट्रेंजर्स यानी कि अजनबी जैसा व्यवहार कर रहे हैं। अजनबी जैसा व्यवहार क्यों कर रहे हैं पता चला, क्योंकि ये मतलब जो है ना, ये मतलब एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं, due to lack of understanding, इसी कारण ये मतलब जो है एक दूसरे से स्ट्रेंजर्स जैसा व्यवहार कर रहे हैं। They have different thoughts, different likes and dislikes, different ways of living their lives. देखिए एक्चुअल में बात क्या है, जैसे कि पिताजी जो है और उनका जो मतलब जो सन है यानी कि जो बेटा है, उन दोनों में क्या है, देखिए दोनों का पहला बात तो जो थॉट्स है, जो विचार है, डिफरेंट है, माने अलग-अलग विचार है। डिफरेंट लाइक्स है, डिफरेंट डिसलाइक्स है। जो बेटा पसंद करता हो सके वो बाप ना पसंद करता हो, जो बाप पसंद करता है वो हो सके बेटा ना पसंद करता हो, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर हो जा रहा है, different ways of living their lives. यहाँ पर दोनों का मतलब जो रहने का जो तरीका है अलग-अलग है। देखिए जाहिर सी बात है ना कि जो हमारे जो पिताजी होंगे वो पुराने जमाने के होंगे, हम लोग जो होंगे थोड़े नए जमाने के होंगे, हम लोग पिताजी के आधार से कभी भी नहीं चलेंगे। तो वही चीज़ यहाँ पर इस चैप्टर में हो रहा है, ठीक है। Through the father wanted his son to be like him, the opposite happens. पिताजी चाहता है कि जो मेरा बेटा है वो मेरा जैसा काम करे, मैं जिस प्रकार से चाहूंगा वो मेरे जैसे ही कंप्लीटली हो, बट ऐसा नहीं होता है, उसके उल्टा हो जाता है। आजकल के टाइम में ये तो सर पॉसिबल नहीं है कि बाप जैसा बोलेगा बेटा वैसा करेगा। तो ये हो जाएगा इसका सुंदर सा प्यारा सा उत्तर, आप लोग इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देख लीजिए अगला प्रश्न क्या है। अगला जो हमारे पास प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, देखिए कि what sort relationship do the father and the son have in the poem father to son. ठीक है, यानी यहां पर बोला जा रहा है कि what sort relationship, ठीक है, यहां पर किस प्रकार का संबंध है किसके किसके बीच, पिता और पुत्र के बीच, आपको बताना है। और चीज यहां पर लिखा है कि what sort relationship do the father and the son have in the poem father to son. आप लोगों का यहाँ पर जो पोएम है, जो कविता है जिसका नाम है फादर टू सन, इस कविता में फादर और सन के बीच का जो रिलेशनशिप है, जो संबंध है, किस प्रकार से है आपको बताना है। तो अभी मैंने आप लोगों को बताया, देखिए यहाँ पर इन दोनों के बीच का जो संबंध है कैसा है, स्ट्रेंजर्स जैसा, यानी अजनबियों जैसा है। तो आपको लिखना है कि in the poem the father and his son Had a relationship like a stranger, यानी कि अजनबी जैसा उन लोगों का यहाँ पर रिलेशनशिप है। They both lived under the same roof but they did not understand each other. यहाँ पर जो है ना, बेटा और बाप दोनों एक ही छत के नीचे रह रहे हैं, लेकिन एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं। तो इसको आप लोग लिखिएगा, ये होगा इसका प्यारा सा सुंदर सा उत्तर। आगे चलिए, यहाँ पर मैंने देख लीजिए हिंदी से भी लिख दिया है, आप लोग समझ सकते हैं। अगला जो प्रश्न है हमारे पास क्वेश्चन नंबर तीन देख लीजिए क्या है। क्वेश्चन नंबर तीन हमारे पास क्या है कि does the poem father to son talk of an exclusively personal experience और इज इट फेयरली यूनिवर्सल। देखिए यहाँ पर हमारे पास जो पोएम है जिसका नाम है फादर टू सन, यहाँ पर जो जैसे कि अगर कहा जाए जैसे यहाँ पर बाप और बेटा में जो बातचीत हो रहा है, जो जो टॉकिंग हो रहा है, जो टॉक हो रहा है, जो बातचीत हो रहा है, क्या यह एक एक्सक्लूसिवली पर्सनल एक्सपीरियंस है या फिर फेयरली यूनिवर्सल है, हमें बताना है। यहाँ पर बोला यार क्या कविता पिता से पुत्र एक विशेष रूप से क्या है व्यक्तिगत अनुभव की बात करती है या यह काफी सार्वभौमिक है। यानी यहाँ पर आपको बताना है कि यहाँ पर ये जो पिता, आ, पिता से पुत्र यानी कि फादर टू सन, ये जो हमारा कविता है, इस कविता में जो बातचीत हो रहा है एक्सक्लूसिवली पर्सनल एक्सपीरियंस का है या फिर फेयरली यूनिवर्सल का है, आपको बताना है। तो देख लीजिए यहाँ पर इसका जो उत्तर हमारा हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा कि the poem father to son is not exclusively personal experience at all.
तो देखिए
देखिए यहाँ पर ये जो हमारा पोएम है फादर टू सन, इसमें एक्सक्लूसिवली पर्सनल एक्सपीरियंस का बात नहीं हो रहा है, बल्कि इसमें फेयरली यूनिवर्सल का बात हो रहा है, जो कि मैंने लिखा है कि दिस इज फेयरली यूनिवर्सल। आगे क्या है कि as most of the sons maintain distance with their fathers. अभी के टाइम में क्या हो रहा है कि मैक्सिमम यानी एज मोस्ट, यहाँ पर जो मैक्सिमम जो सन्स है, जो मैक्सिमम जो बेटा है वो अपने पिता से क्या कर रहा है, एक मतलब डिस्टेंस मेंटेन कर रहा है, एक डिस्टेंस बनाए चल रहा है। And due to the generation gap both the father and the son find it difficult to understand each other. और अभी के टाइम में जनरेशन गैप के कारण जो बाप और जो बेटा है वो एक दूसरे को समझ ही नहीं पा रहे हैं, जो कि यहाँ पर मैंने लिखा है। आप लोग फटाफट आप लोग नोट डाउन करिए और आप यहाँ पर इसको चाहे तो हिंदी से भी आप लोग इसको समझ सकते हैं, आप लोग इसको हिंदी वाला भी स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। आगे चलिए, अगला जो प्रश्न है क्या है, क्वेश्चन नंबर चार देख लीजिए कि how does the father feel about his separation from his son. तो देखिए इसका उत्तर क्या हो जाएगा पहला बात तो इसका माने हो गया कि पिता अपने बेटे से अलग होने के बारे में कैसा महसूस करता है। देखिए पिता का जो दिल होता है अपने बेटे के प्रति मैंने बहुत ही सजग होता है, बहुत ही अपने बेटे का केयर करते हैं। तो देखिए सबसे पहला बात क्या होता है, ये जो चैप्टर है फादर टू सन, इसमें सबसे पहला बात क्या होता है कि जो बेटा होता है स्टार्टिंग टाइम में तो अपने पिताजी के साथ ही रहना, खाना, उठना, बैठना, बातचीत करना, हर एक चीज़, लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे वो बड़ा होना शुरू हो जाता है, पिताजी को भूल जाता है, ना सही ढंग से बातचीत करता है, ना उनको समझता है, ठीक है। और वह मतलब जो बेटा होता है ना बहुत ही ज़्यादा खर्चा वगैरह करता है। तो यहाँ पर जो पिताजी होता है उनका मने मन में ही होता है कि भाई मेरा जो बेटा हो मेरे से अच्छे तरीके से बात करे, अच्छे तरीके से पेश आए, मैं हम जो मतलब कहने चाह रहे हैं वो समझ पाए। तो ये सब चीज़ यहाँ पर बातचीत हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर मैं लिखा है कि the father feels sad, unhappy and helpless. जो फादर है वह कैसा फील कर रहा है, तो वह सैड दुखी महसूस कर रहा है, अनहैप्पी यानी कि नाखुश है, और हेल्पलेस वह महसूस कर रहा है। He wants to maintain a healthy relationship with his son. वह क्या चाहता है कि अपना जो बेटा है उससे मतलब क्या करेंगे हम लोग, एक अच्छा रिलेशनशिप मेंटेन करेंगे। The father wants that his prodigal son यानी कि खर्चीला बेटा may return to his home and start living under the same roof with him. देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि जो यहाँ पर जो पिताजी है वो क्या चाह रहे हैं, उनका जो खर्चीला बेटा है यानी कि जो प्रोडिगल सन है वह घर वापस आ जाए और ये दोनों एक ही मतलब छत के नीचे रहे और दोनों एक दूसरे मतलब पिताजी यह भी चाह रहे हैं कि मतलब वो मतलब जो उनका बेटा है और जो पिताजी है मतलब दोनों क्या हो एक दूसरे को समझ सके। तो बस यहाँ पर ये बात हो जाएगा, बात क्लियर हो गया। तो यहाँ पर हमारे पास जो प्रश्न था क्या था कि पिता अपने बेटे से अलग होने के बारे में कैसा महसूस करता है, या फिर आप लोग इंग्लिश इसको बोल सकते हैं। इंग्लिश यहाँ पर है कि how does the father feel about his क्या है सेपरेशन फ्रॉम his सन. तो आपको ये वाला आंसर लिख देना है। क्या है कि यहाँ पर पहला वक्त जो फादर है वो क्या क्या फील कर रहा है, sad, unhappy and help and helpless feel कर रहा है। और पिताजी क्या चाह रहे हैं कि जो उनका जो बेटा है उनके साथ हम लोग क्या करेंगे, एक अच्छा ठीक है एक हेल्दी मतलब रिलेशनशिप मेंटेन करेंगे। और the father wants, वो फादर क्या चाहते हैं कि उनका जो प्रोडिगल सन यानी जो खर्चीला बेटा है वह उनके घर वापस आ जाए और, और दोनों एक ही छत के नीचे रहना शुरू करें। आगे बढ़िए, अगला जो प्रश्न देख लीजिए क्या है। देखिए अगला प्रश्न का भी उत्तर हम लोग जैसे कि अभी मैंने आप लोगों को बताया ना, ये वाला जो उत्तर बताया ना बिल्कुल ऐसा ही होने वाला है। देख लीजिए यहाँ पर जो हमारे पास जो प्रश्न है क्या है, प्रश्न है कि what does the father wish for his son. यहाँ पर जो फादर है, जो पिताजी है, वह अपने बेटे के लिए क्या विश करते हैं। या फिर प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है कि what does the father think of his prodigal son, मतलब जो फादर है, जो पिताजी है, वह अपने खर्चीले बेटे के बारे में क्या सोच रहे थे, क्या थिंक कर रहे थे, आपको बताना है। देख लीजिए जो अभी मैंने आप लोगों को बताया वही इसका उत्तर होने वाला है। क्या होगा आंसर कि the father is unhappy and helpless. जो फादर थे वह नाखुश था और हेल्पलेस था।
He wants to maintain a healthy relationship with his son, जो कि मैंने आप लोगों को बताया। The father wants that his prodigal son may return to his home and start living under the same roof with him. जो मैंने आप लोगों को ऊपर में बताया बस वही आंसर है, आप लोगों को चिपका देना है। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं क्या है कि how does the father feel when his relationship with his son comes under strain. यानी पिता को कैसा लगता है जब उसके बेटे के साथ उसके रिश्ते में तनाव आ जाता है, तो उस टाइम पिता एकदम बहुत ही सैड फील करते हैं, ठीक है, हेल्पलेस फील करते हैं, अनहैप्पी फील करते हैं। वही सब चीज़ आप लोगों को लिखना है। देख लीजिए यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया है, मैंने लिखा है, और देखिए यहाँ पर क्या होगा, देखिए यहाँ पर ये वाला जो प्रश्न है ना, ये जो प्रश्न आप लोग देख पा रहे हैं, ये वाला प्रश्न देख पा रहे हैं, इसमें आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग ये वाला उत्तर भी लिख सकते हैं, आप लोग ये वाला उत्तर भी लिख सकते हैं, आप लोगों का सही होगा, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं होगा कि the father feels sad, unhappy and helpless, he wants to maintain a healthy relationship with his son, the father wants that his prodigal son यानी खर्चीला बेटा may return to his home and start living under the same roof with him. ये वाला आंसर भी आप लोग इस क्वेश्चन के लिए लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मैंने और एक आंसर लिख दिया, देख लीजिए, आपको जो भी अच्छा लगे आप लोग लिख लीजिएगा। ऊपर में जो अभी मैंने आप लोगों को बताया वो भी लिख सकते हैं, और नीचे में जो अभी मैं आपको ये वाला बताने वाला हूँ ये भी आप लोग लिख सकते हैं। क्या है इसका उत्तर कि father feels very helpless at this situation when both father and son do not understand each other. जब यहाँ पर देखिए ये जो चैप्टर है फादर टू सन, यहाँ पर जब बेटा और जो पुत्र है, ठीक है, बेटा और पुत्र एक ही हुआ, मतलब जो बाप और जो बेटा है जब वो एक दूसरे को नहीं समझ पा रहे हैं तो फादर बहुत ही मतलब हेल्पलेस फील कर रहे हैं। इस सिचुएशन में जो फादर है वह बहुत ही हेल्पलेस फील कर रहे हैं। और चीज़ मैंने लिखा कि father feels very helpless at this situation when both father and son do not understand each other. जब मतलब यहाँ पर बाप और बेटा जब एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं तब यहाँ पर जो बाप है वह बहुत ही हेल्पलेस फील कर रहा है, महसूस कर रहा है। It sadness him to understand that he was never tried to understand his son's क्या है perspective and his son has distanced himself from him from long. देखिए बात यहाँ पर क्या रहा कि उसे ये जानकर दुख होता है कि उसने कभी अपने बेटे के दृष्टिकोण को समझने की कोशिश नहीं की और उसके बेटे ने उससे खुद को बहुत दूर कर लिया। ये हो जाएगा इसका उत्तर। और जिससे कि अगर आप लोग ऊपर वाला भी लिख देंगे तब भी आप लोगों का सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात देखिए क्या है कि how is the father helpless what out in the poem father to son. देखिए आप लोगों का जो यहाँ पर चैप्टर है फादर टू सन, इस कविता में पिता कैसे असहाय है, कैसे हेल्पलेस है, आप लोगों को बताना है। तो देखिए यहाँ पर किस प्रकार से हेल्पलेस है। देखिए यहाँ पर हेल्पलेस होने का जो मेन रीजन है, क्योंकि देखिए पहला बात कि वे दोनों एक ही छत के नीचे रह रहे हैं, लेकिन ये दोनों एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं, ना बेटा समझ पा रहा है ना बाप समझ पा रहा है। इसी के चलते यहाँ पर जो पिता है वह हेल्पलेस है। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर इसका उत्तर।
The father tries a lot to understand his child but he fails every time. जो पिता है वह हर एक टाइम क्या कोशिश करता है, अपने, अ, मतलब बेटा को समझना चाहता है, लेकिन वह हर बार हर समय फेल हो जाता है। He wants to build a good relationship in between them. जो पिताजी थे वे मतलब, मतलब अपने बेटे के साथ एक अच्छा संबंध बनाना चाहते थे बट नहीं बना पा रहे हैं। He doesn't want his child to do anything, he, he would simply forgive him. ठीक है, मतलब देखिए वहां पर वो मतलब जानते हैं, जैसे कि देखिए जो पिताजी होते हैं, मान लीजिए कोई बच्चा अगर गलती भी करेगा तो उसको माफ कर देता है, forgive him. He just wants him to come back, give it a fresh start and discover a new love out of sorrow. ठीक है, यहाँ पर पिताजी क्या बोल रहे थे कि तुम घर वापस आ जाओ, घर वापस आ जाओ, हम लोग एक ही छत के नीचे अच्छे तरीके से प्यार से रहेंगे। और चीज़ को यहाँ पे मैंने हिंदी से लिख दिया, आप लोग पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं कि पिता अपने बच्चे को समझाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन वह हर बार असफल हो जाता है। वह उनके बीच एक अच्छा रिश्ता बनाना चाहता है, वह नहीं चाहता कि उसका बच्चा कुछ करे, वह बस उसे माफ़ कर देगा। वह बस यही चाहता है कि वह वापस आए, इसे एक नई शुरुआत दें और दुख से बाहर एक नए प्यार की खोज करें। तो ये होगा इसका प्यारा सा उत्तर जो कि मैंने आप लोगों को समझाया। आगे बढ़िए, अगला प्रश्न देख लीजिए। और यहाँ पर तो अगला प्रश्न है नहीं, यही हमारा लास्ट क्वेश्चन था। देखिए एक्चुअल में बात ये रहेगा ना, ये जो आप लोगों का चैप्टर है जिसका नाम है फादर टू सन, अगर आप लोगों ने यहाँ पर मैंने आप लोगों को जितना भी क्वेश्चन बताया, अगर आप लोगों ने हर क्वेश्चन को कर लिया, अगर इससे बाहर भी अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो आप लोग यहाँ से जोड़ जाड़ के लिख सकते हैं एक्चुअल में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। यहाँ पर ये जो कविता है, इस कविता में जो बाप और बेटा है वो एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं, बस यही सब चीज़ के बारे में आप लोगों को कंप्लीट लिख देना है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।